हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास और अगर आप भी अपने फ़ोन में Bluetooth हेडफोन, Bluetooth स्पीकर या Bluetooth वाला जो एयरपॉड्स होता है उसको कनेक्ट कर रहे हो पर आपको दिक्कत आ रही है कि आपके इसमें आवाज़ नहीं आ रही है, आपका जो Bluetooth डिवाइस है वो कनेक्ट तो हो जा रहा है, यहाँ पे सेटिंग में दिखा तो रहा है, मैं Bluetooth में जाता हूँ, यहाँ पे कनेक्टेड तो दिखा रहा है पर ये यहाँ पर इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसको हम ठीक कैसे करें आइए जानते हैं। तो इसको ठीक करने के हम दो तीन तरीके आपको बताएंगे। सबसे पहला तरीका है, आप अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू कर दीजिए, यानी अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर दीजिए। हो सकता है इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाए। अगली चीज़ है, आपको अपना जो Bluetooth डिवाइस है उसे डिस्कनेक्ट करना है। यहाँ Bluetooth में जाइए, इसे यहाँ पे डिस्कनेक्ट कर दीजिए। और मैं आपको बता दूं, आप इसे यहाँ से भी बंद करके चालू कर सकते हैं, इससे भी दिक्कत ठीक हो जाती है। तीसरी चीज़ है, अगर आपके Bluetooth डिवाइस में यानी कि हेडफोन में, स्पीकर में जो बैटरी है वो कम है तो भी आपको दिक्कत आ सकती है। वो कनेक्ट तो दिखाता है पर उसमें आवाज़ नहीं आएगी। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि वो फुल चार्ज होना चाहिए। और अगर आपके फ़ोन की बैटरी भी दस परसेंट से नीचे है तो भी आपको दिक्कत आ सकती है। अगली चीज़ है, यहाँ पे आप Bluetooth में आइए, अपने फ़ोन की सेटिंग में आइए, मैं दिखाता हूँ। आप सेटिंग में जाइए, Bluetooth आपको मिलेगा, इस पर टच करिए। आप अपना Bluetooth का जो नाम है, डिवाइस नेम, इसको चेंज करिए। यहाँ पे आप इसे हटाइए और यहाँ पे आप लिख दीजिए मंडे। आप कुछ भी लिख सकते हैं, मैं मंडे लिख देता हूँ और राइट ऑप्शन पे टच करता हूँ। तो ये हो चुका है। और अब अपने डिवाइस को दोबारा कनेक्ट करिए। इसके अलावा आपका जो डिवाइस कनेक्ट है, आप इस पर टच करोगे तो आपको डिस्कनेक्ट करने के लिए कहेगा, या एरो पे टच करोगे तो आपके पास ऐसा पेज आएगा। आपके पास ये सारे ऑप्शन चालू होने चाहिए, ध्यान रखिएगा। आप इसे रिनेम कर सकते हैं अपने डिवाइस को, ये सारे चालू करिएगा, अनपेयर करके दोबारा पेयर कर लीजिए और आपकी जो दिक्कत है वो ठीक हो जाएगी। और एक और सेटिंग है, मैं आपको दिखाता हूँ। आप सेटिंग में जाइए, ऊपर सर्च करिए मोनो ऑडियो, तो मोनो ऑडियो सर्च करिए, आपको यहाँ पे इसे चालू कर देना है, ध्यान रखिएगा, और आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। और जो मोनो ऑडियो वाला सेटिंग है, आप इसे अपने फ़ोन में ढूंढ सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो आप यूट्यूब में जाइए, मोनो ऑडियो सर्च करिए और अपने फ़ोन का मॉडल नंबर डालिए, आपको मोनो ऑडियो वाली सेटिंग मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।